नमस्कार और DesiVimarsh में स्वागत है। यहाँ हम अम, जटिल विषयों को सहज और संतुलित तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। आज बात भारत की रक्षा तैयारियों में एक अ, कह सकते हैं काफी अहम कदम की, DRDO द्वारा ULPGM-V3 मिसाइल का सफल परीक्षण। ये सिर्फ कोई यू नो आम मिसाइल नहीं है, ये ड्रोन से दागी जाने वाली एक स्मार्ट गाइडेड मिसाइल है। सोचिए जरा, बिना पायलट वाले विमान से एकदम सटीक निशाना। तो ये महज तकनीक नहीं है, ये भविष्य के अ, युद्ध क्षेत्र की तैयारी का एक संकेत है। आज हम इसी पर थोड़ी गहराई से बात करेंगे कि भाई ये मिसाइल है क्या, कैसे काम करती है और भारत के लिए इसके असल मायने क्या है। और हाँ, हमारी सारी जानकारी सार्वजनिक स्रोतों, सरकारी बयानों और जो विश्वसनीय समाचार मंच है उन पर आधारित है। हमारा उद्देश्य सिर्फ जानकारी देना है, किसी का पक्ष लेना या समर्थन करना नहीं। तो खबर यह है कि DRDO ने आंध्र प्रदेश की टेस्ट रेंज से एक ड्रोन के जरिए इस अल्ट्रालाइट प्रिसिजन गाइडेड म्यूनिशन यानी ULPGM-V3 का सफल परीक्षण किया है। रक्षा मंत्री जी ने भी इसकी पुष्टि की। सुनने में तो ये काफी महत्वपूर्ण लग रहा है।
बिल्कुल, ये वाकई एक अहम पड़ाव है। देखिए, दुनिया भर में अ, ड्रोन युद्ध का जो स्वरूप है वो तेजी से बदल रहा है। हमने देखा है कि Turkey जैसे देश भी वो ड्रोन से मिसाइल दागने की क्षमता विकसित कर रहे हैं। काफी खबरें आई थीं।
हाँ हाँ, बिल्कुल।
तो ऐसे में भारत का ये परीक्षण न केवल हमारी अपनी तकनीकी क्षमता दिखाता है, बल्कि ये भी बताता है कि हम इस नई दौड़ में मतलब पीछे नहीं है और आत्मनिर्भरता पर हमारा जोर है।
आपने इसे ultra light precision guided munition कहा, इसके नाम में ही प्रिसिजन यानी सटीकता शब्द है। तो इसकी तकनीक में क्या खास है? हमने एक शब्द सुना है passive homing, ये क्या चीज है?
हाँ, यहीं पर यह तकनीक जो है वो दिलचस्प हो जाती है। Passive homing का मतलब है कि मिसाइल अपने लक्ष्य को आ, उसकी गर्मी मतलब इंफ्रारेड सिग्नेचर से पहचानती है और फिर उसी का पीछा करती है। ये खुद कोई सिग्नल नहीं भेजती।
अच्छा, तो मतलब ये एक तरह से चुपचाप बिना कोई आहट दिए अपने टारगेट तक पहुंच सकती है।
बिल्कुल सही। इससे दो बड़े फायदे हैं। पहला, दुश्मन को इसकी भनक लगने की संभावना बहुत कम हो जाती है, तो मिसाइल की सुरक्षा बढ़ जाती है। और दूसरा, क्योंकि ये गर्मी के सिग्नेचर पर आधारित है, तो ये दिन हो या रात, दोनों में ही बेहद सटीक निशाना लगा सकती है। और ये फायर एंड फॉरगेट क्षमता वाली मिसाइल है।
Fire and forget.
हाँ, मतलब एक बार लॉन्च कर दिया, उसके बाद उसे लगातार गाइड करने की जरूरत नहीं, वो अपने आप लक्ष्य ढूंढ लेगी।
समझ गई। और इसकी क्षमता कैसी है, मतलब वजन, रेंज, इस सब के बारे में कुछ जानकारी है?
जी, ये हवा से जमीन पर मार करने वाली मिसाइल है। वजन, जैसा नाम से ही जाहिर है, अल्ट्रा लाइट, तो करीब साढ़े बारह किलो का है बस।
इसमें dual thrust solid propulsion unit है, मतलब पहले तेज रफ्तार पाने के लिए एक जोरदार धक्का और फिर लक्ष्य तक पहुंचने के लिए एक स्थिर उड़ान।
और रेंज?
रेंज दिन में करीब चार किलोमीटर बताई जा रही है और रात में थोड़ी कम, लगभग ढाई किलोमीटर।
हाँ। अच्छा।
हालांकि ये ध्यान रखना होगा कि ये अभी एक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर है, मतलब तकनीक का प्रदर्शन, पर यह क्षमता स्थापित करता है।
हाँ। अच्छा। हाँ।
भविष्य में इसे और बेहतर बनाया जा सकता है और इसमें अलग-अलग लक्ष्यों के लिए वॉरहेड बदलने का विकल्प भी है, जो इसे और वर्सटाइल बनाता है।
हाँ। इसे विकसित और बनाया किसने है? क्या ये पूरी तरह से स्वदेशी है?
इसका डिजाइन, विकास और परीक्षण तो पूरी तरह से रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी DRDO ने किया है।
हम्म।
निर्माण में निजी क्षेत्र की कंपनी अडानी ग्रुप और सरकारी उपक्रम भारत डायनामिक्स लिमिटेड यानी बीडीएल, ये दोनों शामिल हैं।
अच्छा।
तो ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का भी एक अच्छा उदाहरण है।
अब आते हैं बड़े सवाल पर। इस एक मिसाइल परीक्षण का भारत की जो पूरी रक्षा रणनीति है, खासकर भविष्य की युद्ध नीति, उसके लिए क्या महत्व है? आपने शुरू में मानव रहित सिस्टम्स का जिक्र किया था।
हाँ, देखिए, अगर हम इसे बड़ी तस्वीर में देखें तो ये भारत के मैन ऑन मैन teaming यानी MUMT कॉन्सेप्ट के लिए बेहद अहम है।
MUMT, ये क्या है?
मैन ऑन मैन teaming, कल्पना कीजिए भविष्य में एक लड़ाकू विमान का पायलट अकेले नहीं उड़ेगा, बल्कि वो अपने विमान से ही कई हथियारबंद drones की एक पूरी टीम को कंट्रोल करेगा।
अच्छा।
हाँ, ये drones AI और IoT यानी इंटरनेट ऑफ थिंग्स के जरिए वो मुख्य विमान से जुड़े होंगे और पायलट के निर्देश पर दुश्मन के इलाके में ज्यादा जोखिम वाले मिशन को अंजाम दे सकेंगे, जैसे कि इसी ULPGM missile को लॉन्च करना।
तो ये मतलब सिर्फ एक हथियार नहीं हुआ, ये तो एक पूरी युद्ध प्रणाली का हिस्सा बनने की क्षमता रखता है, जिसमें इंसान और मशीन मिलकर काम करेंगे।
बिल्कुल, यही भविष्य के युद्ध का तरीका है, जहां तकनीक जो है वो सैनिकों की सुरक्षा भी बढ़ाएगी और उनकी क्षमता में कई गुना इजाफा भी करेगी। और जैसा मैंने पहले कहा, तुर्की की प्रगति और इस क्षेत्र में ऐसी टेक्निक के फैलने की जो आशंकाएं हैं, उनके बीच भारत का ये स्वदेशी प्रयास हमारी आत्मनिर्भरता और तैयारी दोनों को पुख्ता करता है।
हम्म तो संक्षेप में अगर कहें तो DRDO का ये परीक्षण सिर्फ एक मिसाइल का टेस्ट नहीं है, बल्कि ये भारत की रक्षा प्रौद्योगिकी और भविष्य की युद्ध नीति में एक महत्वपूर्ण प्रगति है।
निश्चित रूप से passive homing जैसी उन्नत तकनीक और MUMT जैसी भविष्य की अवधारणाओं के साथ इसका जो एकीकरण है, वो इसे खास बनाता है। ये साफ दिखाता है कि भारत रक्षा तकनीक, खासकर ड्रोन और स्मार्ट हथियारों के क्षेत्र में तेजी से आत्मनिर्भर बन रहा है, और ये बहुत जरूरी भी है।
आज की चर्चा को यहीं समाप्त करते हैं। उम्मीद है कि ULPGM V3 पर यह विश्लेषण हमारे श्रोताओं के लिए जानकारीपूर्ण रहा होगा।
हाँ, और श्रोताओं के लिए एक विचार जरूर छोड़ना चाहूंगा। जैसे जैसे ये ड्रोन तकनीक सस्ती हो रही है और ज़्यादा सुलभ होती जा रही है, तो ज़रा सोचिए कि पारंपरिक युद्ध के नियम कैसे बदल सकते हैं और केवल देश ही नहीं बल्कि छोटे समूह या कह लीजिए गैर सरकारी तत्व, वो भविष्य में इस ताकत का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक अहम सवाल है जिस पर विचार करना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल सही कहा, सोचने वाली बात है। DesiVimarsh से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। अगले विश्लेषण तक सतर्क रहिए, सोचते रहिए। जय हिंद।